Shemaroo के नए वीडियोस के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें।
kismat ki lakiron se।
आपको अपनी बहू पे भरोसा ही नहीं था। देखिए आपकी उम्मीदों पे खरी उतरी या नहीं?
अरे रितु, घर की चमक को देखकर आपके चेहरे की चमक क्यों उड़ गई? हमें पूरा यकीन था कि कीर्ति जरूर बदलेंगी। वरुण के प्यार ने बदल दिया उनको।
सच कह रही है आप भाभी, बदल तो दिया है उसने हमारे वरुण को। देखिए वहां जरा।
नमस्ते तनुजा जी,
हमें आपसे बहुत जरूरी बात करनी थी बच्चों के बारे में। आपने जो भी चीजें श्रद्धा के लिए लिए वो तो सारा कीर्ति को चला गया। आपको नहीं लगता है कि श्रद्धा का भी कुछ हक बनता है? तुम्हारी सारी मनोकामनाएं पूरी हो जैसे हमारी हुई है। हाँ, ये लो मीमी, मुंह मीठा करो। खुश रहो, खुश रहो।
कॉन्ग्रेचुलेशंस अभय, मुझे पता था कि तुम्हें नौकरी जरूर मिलेगी।
Thank you. पापा, आपके इस निकम्मे बेटे को आपके आशीर्वाद की जरूरत है।
जीता रहा बेटा, हमारा आशीर्वाद हमेशा तुम्हारे साथ है। बेटा माफ करना, मैंने थोड़ा।
पापा मैं समझता हूँ।
तुम्हारे लिए।
अब इसकी क्या जरूरत है पापा?
बेटा तुम्हें जरूरत इसलिए नहीं है क्योंकि तुम्हारी जेब पहले ही किसी ने भर दी है। राखी।
बारिश कहीं भी हो पर आपके बादल हम पे ही बरसेंगे, है ना? <laughs>
अब पहला दिन आज निकलता हूँ, नहीं तो लेट हो जाऊंगा।
ठीक है चलो।
अब सुनिए।
ओफो, तुमने उसे पीछे से टोक दिया। अरे उसकी नौकरी का पहला दिन है, ये अपशकुन होता है।
वो मम्मी जी टिफिन देना भूल गई थी।
हाँ तो अब दे दो।
Thank you.
Mummy जी मुझे भी देर हो रही है, बस सामान ले लेती हूँ, मैं भी ऑफिस के लिए निकलती हूँ।
चलो।
इतना समझाया इस लड़की को, माँ बन के भी समझाया, लेकिन मजाल है कुछ समझे। वरुण को दफ्तर जाने के लिए देर हो रही है, लेकिन नहीं, उसके लिए नाश्ता बनाना तो दूर, चली गई अपनी सहेली के घर पे। हम भी पता नहीं क्यों इनसे कोई उम्मीद ही करते हैं।
जिसने आज तक कभी कुछ नहीं किया, अब क्या करेंगी? हमें तो वरुण को नाश्ता देना होगा ना। ये सारी प्लेट्स कहाँ चली गई?
अरे हमें अकेला बाहर देख के इसने मौके का फायदा उठाया, हमारे कमर में हाथ डालने की कोशिश की और कहने लगा कि तुम गिर रही थी तो हम तुम्हें बचा रहे थे।
अरे ये प्लेट्स कहाँ चली गई सारी?
भाभी, भाभी वरुण को देरी हो रही है और आप क्या करने लगी?
रितु, पता नहीं सारी प्लेट्स कहाँ गायब हो गई।
प्लेट से गायब हो गई। भाभी गई, वो साफ सफाई वाले आए थे उसमें तो।
कोई सफाई वाला उठाकर नहीं ले गया। ये रही प्लेटें। मम्मी जी, कल वो हमसे एक सेट की प्लेट टूट गई थी ना, तो वो।
हाँ, पर बाकी की प्लेट्स कहाँ हैं?
मम्मी जी, सेट तो खराब हो गया ना, तो हमने दे दिया।
किसको दे दिया?
कूड़े वाले को। अब घर में मेहमान आते तो हम दूसरे कलर की प्लेट देते तो बुरा लगता ना, तो इसलिए हमने नई खरीद ली। वो ऐसे भी पुरानी हो गई थी। हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए बुआ जी, आप भी देखिए। मम्मी जी ये देखिए ना, कितना सुंदर है ना, बिल्कुल लेटेस्ट डिजाइन है और कलर भी कितना सुंदर है। अच्छा है ना?
हाँ हाँ वो सब तो ठीक है, मगर कितने की है?
बुआ जी हमें डिस्काउंट में ना बस 10,000 की पड़ी।
10,000 की प्लेट है? इसमें तो चांदी की थाल आ जाती है। इसमें ऐसी कौन सी खास बात है?
बुआ जी ये गिर के भी टूटेगी नहीं, इसे अनब्रेकेबल कहते हैं।
नहीं टूटेगी? वाह।
टूट गई। भाभी, इसने तो कहा था ना कि ये अंग्रेजी में क्या कहा था तुमने?
अनब्रेकेबल।
हाँ हाँ वही, तुमने तो कहा कि ये टूटेगी नहीं, देखो टूट के टुकड़े हो गए इसके।
अब मम्मी जी टेंशन नहीं, हम कल ही जाके एक्सचेंज कराएंगे गारंटी में। और ऐसे भी ना वहाँ पे और भी बहुत अच्छे अच्छे डिजाइन हैं।
श्रद्धा आओ तो मैं ऑफिस छोड़ देता हूँ, ऐसे भी हमारे ऑफिस आसपास ही है।
नहीं नहीं, आप चले जाइए, मैं ऑटो से आ जाऊंगी।
अच्छा, मैं बाइक से जाऊंगा उसका पेट्रोल, तो तुम ऑटो से जाओगी उसका किराया, ऐसे बचेंगे पैसे? खुद ही हमेशा बचत बचत बोलती हो, अब साथ जाएंगे तो पैसे हमारे ही बचेंगे ना।
भी कम पड़े देखूं तुझे जो यूं ही,
आ जाओ।
ऐसी हुई मैं तेरी दीवानी, तेरी चले मुझ पे अब मनमानी।
kismat ki lakiron se, kismat ki lakiron se, kismat ki lakiron se,
सड़क पे खड्डे बहुत हैं, कस के पकड़ लो छोड़ने के बजाय। बोला ना पकड़ो। अरे कस के पकड़ो, गिर जाओगी तुम। रास्ते क्यों ना कितने भी खराब हो, कितने ही ब्रेकर हो, अब तुम मेरी जिम्मेदारी हो, तुम्हें मंजिल तक मैं पहुंचाऊंगा।
रत्ती भर भरोसा नहीं है हमें आप पे। आपके मायके में जब एक प्लेट टूटती है तो आप पूरा सेट फेंक देती हैं, या अपनी बुद्धि मायके में छोड़कर आई हैं आप? पिछले 24 घंटों में आपने कितना खर्चा किया पता है आपको? 6000 रुपए उन सफाई वालों को दिए, 10,000 का ये डिनर सेट लेकर आ गई, 16,000 रुपए आपने एक दिन में खर्च कर दिए। ऐसे घर चलाएंगी आप?
भाभी कहना तो नहीं चाहिए, पर वो जो बाहर से 1000 की मिठाई आई थी वो आप जरा जोड़ना भूल गई। हमारे हिसाब से पिछले 24 घंटे में 17,000 उड़ाए हैं। 17,000।
कीर्ति, घर हमने भी चलाया है, मुश्किलें हमने भी देखी हैं, और आप कोई अंधाधुंध खर्चा करने वाली करोड़पति घर से नहीं है जो इस तरह से खर्चा कर रही है। बताइए ऐसा क्यों किया आपने?
मम्मी वो एक्चुअली मैं
नहीं, खर्चा जिसने किया है जवाब भी वो ही देगा।
Thank you drop करने के लिए।
कोई एहसान थोड़ी ना किया है। बगल में ऑफिस है मेरा तो ड्रॉप कर दिया। स्पेशली तुम्हें छोड़ने नहीं आया हूँ यहाँ।
वो आपका टीका फैल गया है। अरे ये क्या कर रहे हैं आप? ऐसे तो पूरा।
देखा नहीं है जग में तुम जैसा कहीं, 100 जन्म भी कम पड़े देखूं तुझे जो यूं ही।
देखा नहीं है जग में तुम जैसा कहीं, 100 जन्म भी कम पड़े देखूं तुझे जो यूं ही। ऐसे हुए हैं तेरे दीवाने, बिन तेरे दिल अब मेरा ना माने। किस्मत की लकीरों से, किस्मत की लकीरों से पाया तुझको अपने नसीबों किस्मत की
वैसे आज मैंने एक चीज़ नोटिस की। जब सुबह पापा जी आपको शगुन दे रहे थे
किस्मत की लकीरों से पाया है
तो मैंने उनकी आंखों में आपके लिए गर्व देखा
अपने नसीबों
और आपकी आंखों में।
वो ऑफिस जाओ नहीं तो लेट हो जाओगी, बिल मुझ पे फटेगा।
मैंने ऐसा कब किया?
तुम नहीं करती पर बहुत है और करने वाले। और सुनो, ये जो आने जाने के पैसे बच रहे हैं ना, अपने खाते में लिख लेना कि अभय ने बचाए हैं, वरना पापा के हिसाब से तो ना ही मुझे पैसों की कदर है और ना ही वक्त की।
ठीक है
सुनो, वो अगर शाम को पैसे बचाने हैं तो 7 बजे यहीं मिल जाना, मैं तुम्हें पिक कर लूँगा।
जी। और आज आपका भी पहला दिन है तो all the best.
Thank you.
बेटा तुम्हें जरूरत इसलिए नहीं है क्योंकि तुम्हारी जेब पहले ही किसी ने भर दी है। रख।
बोलिए कीर्ति, क्यों किया आपने ऐसा? अरे अब बुद्ध बन के क्या खड़ी हैं आप, बोलिए कुछ।
हमें तो समझ ही नहीं आ रहा है कि अब यहाँ पे क्या करना चाहिए। आपने कहा कि चुप हो जाओ, अब आप ही कह रही हैं कि बोलो, और अगर हम बोलेंगे तो आप बोलेंगे कि हम बहुत बोलते हैं। हम कुछ भी कर ले, गलती ना हमेशा हमारी ही होती है। मम्मी जी, हम कोशिश कर रहे हैं ना कि आपको और घर वालों को खुश रखें। आपके कहने पे हमने करवा चौथ रखा, हम सुबह भी उठे, घर की पूरी सफाई भी करवाई,
रसोई की रसम भी।
पर नहीं, तारीफ तो दूर, आपको तो बस हमारी गलती नजर आती है। हमें तो लगता है यहाँ सबका एक ही काम बचा है, कीर्ति की गलती निकालो। कुछ भी कर लो, किसी को ये समझ नहीं आता कि आपके तरीके और हमारे तरीके अलग अलग भी तो हो सकते हैं ना। पर नहीं, बस कीर्ति की गलती निकालो।
अरे देखा देखा ये लड़की किस तरह से।
देखा मैंने मम्मी, आपने कैसे बिना बात के कीर्ति को इतना रुला दिया। क्या जरूरत थी इतनी बात सुनाने की उसे? वो कोशिश तो कर रही है ना, और गलत क्या कहा उसने? वो चाहे कितनी भी कोशिश कर ले, आप कभी खुश होते ही नहीं।
कोशिश, आप ये इसे कोशिश कहते हैं? वरुण, घर हमने भी चलाया है, काम हमने भी किया है, लेकिन इस तरह से ये खर्चा करके।
प्लीज।
अगर कीर्ति आपके तरीके से कोई काम नहीं कर रही है तो उसका मतलब ये नहीं कि वो काम गलत किया है उसने। सही तो कह रही है वो, उसका और आपका तरीका अलग हो सकता है ना।
वरुण आप ऐसे।
मम्मी फर्क है, बहुत फर्क है आपके और हमारे जमाने में। आप हर चीज को अपने टाइम से कंपेयर क्यों कर रहे हो? उसके लिए भी ये सब नया है, लेकिन वो पूरे जी जान से कोशिश कर रही है ना। पर अगर आप हर बात में ऐसी कमियां निकालोगे, गलतियां निकालोगे उसकी, तो कैसे चलेगा? कम से कम उसे एक मौका तो दो। कितनी खुश थी वो, और आपने उसे रुला दिया।
भाभी, ये तो बहुत बड़ा कांड हो गया। आप अपनी बहू की गलतियां देखती रही और वहां आपका बेटा उसी बहू को लेकर फुर्र हो गया।
देखिए, मुझे लगता है कि आपको इससे बेटर प्लान नहीं मिल सकता। आप पुराने प्लान में खामोखाम पैसा बर्बाद कर रहे हैं। सर बेटर ये रहेगा कि आप 2500 का new connection, new data plan लीजिए। One time payment and unlimited data. और वैसे भी आप हमारे पुराने कस्टमर हैं।
सर, जैसा कि उन्होंने बताया इनकी इंटरनेट यूजेज इतनी नहीं है, तो ये प्लान इनको बहुत महंगा पड़ेगा।
एक मिनट, आपका क्या मतलब था?
I think आपको ये 449 वाला प्लान आपके लिए बेस्ट रहेगा। इसमें आपको फ्री कॉलिंग और पर डे 2 GB data मिल रहा है। आपको नया कनेक्शन लेने की भी जरूरत नहीं है, आपके इसी नंबर पर ये डाटा प्लान एक्टिवेट हो जाएगा।
वाह, thanks Abhay. Actually last seminar में मैं नहीं था ना, इसलिए शायद ये प्लान मिस हो गया होगा।
Thanks अभय जी, ये प्लान बताने के लिए।
You welcome.
हमें पता है आप भी अपनी मम्मी की तरह हमें ताने सुनाने आए हैं ना। वैसे भी इस घर में सब हमें ताने ही मारते रहते हैं, आप भी हमें सुना दीजिए दो चार।
अरे बाप रे, इतना बड़ा नुकसान हो गया। हे भगवान, ये मेरी बीवी का इतना कीमती आंसू यूं ही बहा दिया। कम से कम 1 करोड़ का होगा ये। अब तुम बताओ कौन करेगा इसकी भरपाई? बताओ बताओ।
वरुण जी, हम क्या छोटे बच्चे हैं? क्या आप हमें चॉकलेट देंगे और हम खुश हो जाएंगे? इन बातों से हमारा मूड ठीक नहीं होगा।
तो फिर किन बातों से ठीक होगा? कीर्ति, मैं तुम्हें ऐसे दुखी रोते हुए नहीं देख सकता। बहुत प्यार करता हूं तुमसे। अब प्लीज ये रोना बंद कर दो। मम्मी से मैं बात करूंगा, सब ठीक हो जाएगा।
वरुण जी, आपको क्या पता, आप तो चले जाएंगे ऑफिस हमें छोड़कर। दिन भर हमारा क्या हाल होता है हम ही जानते हैं। क्या क्या झेलना पड़ता है हमें।
बस इतनी सी बात। तो एक काम करता हूं, मैं आज ऑफिस जाता ही नहीं हूं। सबसे पहले हम अपनी प्यारी सी बीवी को लेके किसी अच्छी जगह लंच पे चलेंगे, ठीक है? और लंच के बाद
शॉपिंग?
ये भी कोई पूछने की बात? तो फिर चले?
हाँ।
Let's go.
भाभी, हमारे तो अभी भी पैर थरथरा रहे हैं। कीर्ति तो पराई है, मगर वरुण वो तो हमारा अपना है ना। अरे बीवी को समझाने की जगह माँ को चार बातें सुनाकर चला गया। क्या भाभी इसी दिन के लिए आपने उसे 9 महीने अपनी कोख में रखा? मुश्किल से 4 दिन हुए इस कीर्ति को घर में आए हुए, मगर देखिए कैसे वरुण को पूरा काबू में करके रखा हुआ है। न जाने आगे और ये कीर्ति क्या क्या करेगी। कहाँ लेकर जा रही हो हमारे वरुण को? हमारा मतलब है कि बैलों की जोड़ी कौन से सैर सपाटे पे जा रही है?
ओ एक्चुअली बुआ जी, हम लंच करने के लिए बाहर जा रहे हैं। मुझे लगा कि यही बेस्ट होगा और कीर्ति का मूड भी ठीक हो जाएगा, है ना? चलिए हम निकलते हैं। चलो कीर्ति।
क्यों रोका हमें? क्यों नहीं उनको रोकने दिया? हिम्मत देखी दोनों की, इतना कुछ हो जाने के बाद भी बेशर्मों की तरह निकल गए।
भाभी, एक दिन में आपको कितनी बार अपनी बेइज्जती करवानी है? एक बार से मन नहीं भरा जो दोबारा बेइज्जती करवाने जा रही थी। आप ही हमें बताइए, वरुण ने एक बार भी आपसे पूछा कि मम्मी हम जाए या ना जाए? सीधा चला गया। अगर आप उन्हें रोकती तो फिर से वो आपकी बेइज्जती करता, इसीलिए हमने आपको रोक लिया। वैसे ये सब छोड़िए, आपको ये तो याद है ना कि हमें तनु भाभी के यहाँ जाना है खाने पर?
हमारा मन नहीं है, आप चले जाइए।
भाभी ये क्या बात हुई? हाँ, आप तो ऐसे कह रहे जैसे आपका बेटा और बहू बैठकर आपके यहाँ सेवा कर रहे हो। भाभी चलिए ना, वहां जाकर देखते हैं तनु भाभी ने क्या क्या तैयारियां की हुई है। प्लीज भाभी, हम आपके बिना नहीं जाएंगे, आपको लेकर ही जाएंगे, आपको आना पड़ेगा।
2 मिनट में निकल रहा हूँ, तुम ऑफिस के नीचे मिलो।
ये भाई बहुत चर्बी चढ़ी है, सॉरी बोलने का टाइम निकल गया हीरो।
सॉरी सर।
हम यहाँ सोच रहे कि कंपनी की सेल्स कैसे बढ़ाए और तुम नुकसान के ठाने बैठे हो। क्या ऐसे चलेगा सेल्स डिपार्टमेंट?
सर मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा आप किस बारे में बात कर रहे हैं।
अब कनपट्टी के नीचे दो कंटाप धरेंगे ना तो सब याद आ जाएगा। हमारी बात काट दी कस्टमर के सामने और सस्ता प्लान बेच दिया।
सर आप गलत प्लान दे रहे थे, वो तो कस्टमर का नुकसान हो जाता ना, ये तो धोखाधड़ी होती ना सर।
ये अभय जी अभी तक क्यों नहीं आए? 20 मिनट हो गए, तब तो आ जाना चाहिए था। माता रानी करे सब ठीक हो।
आज पहला दिन है तेरा और आते ही दादागिरी।
सर मैं कोई दादागिरी नहीं कर रहा, वो तो सर मैं ऐसे कस्टमर से झूठ बोल के धोखा दे के काम नहीं करना चाहता। मुझे लगता है ऐसे धोखा दे के प्रॉफिट करना अच्छी बात नहीं है, आपको भी नहीं करना चाहिए।
सर तो हमेशा ऐसे ही करते हैं और हमें भी यही करने को बोलते हैं। चलो अच्छा है आज किसी ने आवाज तो उठाई।
ए, बकवास बंद कर। तुझे हमने नौकरी पे रखा है या तूने हमें? अब तू हमें सिखाएगा कि क्लाइंट के साथ कैसे डील किया जाए? अपने आप को बड़ा चौधरी समझ रहा है। अरे औकात देखिए अपनी।
ये हो गया सलाद। सब कुछ हो। ओफो, इन लड़कियों ने प्लेट्स भी नहीं लगाया है। अरे भाई, तुम लड़कियों का इस घर में रहने का कोई फायदा है भी या नहीं? खाली समय बर्बाद करना आता है तुम लोगों को।
आंटी काम ही तो कर रही हूँ ना।
हाँ, पर हमारी मदद तो करती नहीं हो। चलो कुछ काम करो तुम लोग। <clears throat> अरे भाभी, ऋतु आ गए आप लोग। आइए आइए, अंदर आइए। भाभी आप तो हमेशा की तरह समय पे ही आती हैं। आइए देखिए, बहुत कुछ बना है आज।
वाह वाह भाभी, क्या बात है, पूरे 56 भोग बने। हाँ? हम भी बेवकूफ है। आपका निकम्मा अभय, हमारा मतलब है कि आपका बेटा गुणवान बेटा, उसकी पहली बार नौकरी जो लगी है तो इतने पकवान तो बनने ही थे।
वैसे ऋतु, हमारा अभय जब कुछ ठान लेता है ना तो वो करके ही रहता है। अब कल उसे नौकरी चाहिए थी तो आज उसे नौकरी मिल गई। और हमारे हिसाब से इसे गुणवान कहते हैं। हाँ?
हमें डिस्काउंट में ना बस 10,000 की पड़ी।
तनुजा, हमारे आने पे इतना महंगा 10,000 का डिनर सेट लेने की क्या जरूरत थी? हम तो घर के ही हैं, पुराना सेट भी चल जाता।
अरे 10,000? भाभी आपको किसने कह दिया कि ये 10,000 का सेट है और नया है?
भाभी ये कीर्ति नहीं है जो फालतू खर्चा करेंगे, ये तनुजा भाभी है। आपको तो पता है ना इनकी आदतें, रविवार बाजार से लाए होंगे, मुश्किल से 100-150 का होगा।
100-150 का जमाना ना बहुत पहले ही गुजर गया है। 4,000 में हम ये सेट लाए हैं। हाँ,
4,000 का सेट? भाभी आपने खरीदा 4,000 का सेट? हाँ हाँ, श्रद्धा ही लाई होगी अपनी तनख्वाह से। हमारा मतलब है कि अभय की तो अभी अभी नौकरी लगी है, पहला दिन है नौकरी का, तो तनख्वाह इतनी जल्दी थोड़ी ना आती है।
अरे अरे याद आया, ऋतु आपके पास वो कान वाले डॉक्टर मिस्टर शर्मा का नंबर है क्या?
हाँ भाभी, हमारे पास है ना नंबर। क्या बात है भाभी, आपको सुनाई कम दे रहा है?
अरे नहीं नहीं, हमें नहीं, हम तो आपके लिए कह रहे हैं। लगता है आप भूल गई, कल हमने स्पष्ट शब्दों में कहा था कि जिसको भी हमारे अभय की खुशी से ऐतराज है वो कृपया करके यहाँ ना आए। लगता है आपने ठीक से सुना नहीं।
<laughs> कैसी बातें कर रही है भाभी आप, हमारा लाडला भतीजा है। अरे उसकी खुशी में हमें क्यों तकलीफ होगी? हम तो बहुत खुश हैं, है ना? इतने खुश हैं, इतने खुश हैं कि हम बता ही नहीं सकते। हम तो चाहते हैं कि आपका निकम्मा, नहीं नहीं, आपका लाडला अभय ऐसे ही तरक्की करे, किसी को उसकी नजर ना लगे।
वैसे रितु, नजर लगे उसके दुश्मन को, अभय पे ना माता रानी का आशीर्वाद है और हम तो जानते हैं आज पहला दिन उसका बहुत ही अच्छा जाएगा। हाँ
सर, इज्जत से बोल रहा हूँ, कॉलर छोड़िए।
इज्जत से बोल रहा हूँ, कॉलर नहीं छोड़ूंगा।
सर मैंने कहा मेरा कॉलर छोड़िए, वरना
वरना क्या कर लेगा?
वरना मैं भूल जाऊंगा कि आप मेरे बॉस हैं।
तू भूले उसके पहले मैं तुझे तेरी औकात याद दिला दूं। दो कौड़ी के आदमी 2 साल से घर पे बैठा था, वो मैंने तुझे नौकरी दी। मेरा एहसान मांगने की बजाय ये कुत्ता हम पे ही भौंक रहा है। 2 सेकेंड नहीं लगेंगे तुझे ऑफिस से बाहर फेंकने में।
अरे आप क्या निकालोगे मुझे नौकरी से? मैं ही आपके जैसे मक्कार धोखेबाज इंसान के साथ काम नहीं करता। हट! अरे धिक्कारता हूं आपकी नौकरी को मैं।
जिस दिन सारा खाना तैयार है उसी दिन हम इंतजार करेंगे। अरे कहाँ रह गए सब लोग, आए क्यों नहीं अब तक?
अरे भाभी, अभय और श्रद्धा दफ्तर से निकल चुके हैं और अभय के पापा ने कहा कि वो भाई साहब के साथ ही आ रहे हैं, बस पहुंचते ही होंगे।
लीजिए, हमारे दोनों भैया 100 साल जिएंगे। नाम लिया और हाजिर।
हाजिर तो होना ही था रितु, इतना बड़ा खुशी का मौका जो है। मुबारक हो तनुजा, बेटे की नौकरी लग गई।
अरे वाह, आज तो खूब पकवान बने, पर इसी बहाने हमें अच्छा खाना भी मिल जाएगा आज।
अच्छा जी, सबके सामने यूं पत्नी को बदनाम मत करिए। कब से हम सब इस वक्त का इंतजार कर रहे थे। और हाँ, जो हमें सुना रहे हैं उनकी खुशी तो छिप ही नहीं रही है।
बिल्कुल सही कह रही हो तनुजा। वैसे माँ जितनी खुशी तो किसी को हो नहीं सकती, पर ये भी एकदम गदगद हुए जा रहे हैं। शक्ल तो देखो इनकी।
आइए भाई साहब, कितना अच्छा लग रहा है भाई साहब, कितने दिनों बाद पूरा परिवार साथ बैठकर खाना खा रहा है। अगर कीर्ति और वरुण होते तो और भी अच्छा लगता।
अनुज भैया, दिलीप भैया और नैना भाभी का तो ये कब से ही सपना है, मगर उन दोनों को सैर सपाटों से फुर्सत मिले तो ना।
अब वो अभय और श्रद्धा कहाँ रह गए?
अरे हमारे अभय की भी उम्र बहुत लंबी है, नाम लिया और आ गया। अरे बेटा कैसा था तेरा पहला दिन काम का? अच्छा गया सब कुछ कि नहीं? चला पहले यहाँ टिफिन रख और ये बता तूने खाया कि नहीं? चला जा, बैठ जा, आजा आजा बैठ जा। अरे तू थक गया होगा ना? अरे पहला दिन था ना तेरे काम का, देख सारी तेरे पसंद की चीजें बनी है।
भाई दावत के मुख्य अतिथि तो पहुंच गए हैं, भोजन शुरू किया जाए।
मम्मी मुझे भूख नहीं है, मैं बाद में खा लूंगा।
अरे कैसे बाद में खा लोगे? अरे काम की चिंता में खाना पीना मत भूल जाओ, वरना ताकत कहाँ से आएगी तुम्हें काम करने की। हाँ ये खाओ।
बोला ना मुझे नहीं खाना है अभी।
अरे
माँ इतने प्यार से खिला रही है, थोड़ा खा लो ना बेटा।
आज ना हम तुम्हें अपने हाथ से ही खिलाएंगे। ये ले, चल मुंह खोल। अरे खा लेना बेटा, अरे एक निवाला तो ले ले।
अरे अरे क्या जबरदस्ती है, जब मैं बोल रहा हूं मुझे नहीं खाना तो बस नहीं खाना है।
क्या बदतमीजी है अभय, ये कोई तरीका है मां से बात करने का? सब लोग अपना काम छोड़कर तुम्हारी खुशी बांटने आए हैं, तुम बदतमीजी कर रहे हो।
अगर ये खुशियां मेरी जॉब की है ना तो रहने दीजिए, कोई नौकरी नहीं है मेरे पास, छोड़ दी मैंने ये नौकरी।
लीजिए, इतनी मुश्किल से पहली बार नौकरी मिली थी, उसमें भी पहले ही दिन में धक्के मार के निकाल दिया बेचारे अभय को। चल कोई नहीं, तुझे पैसों की चिंता करने की क्या जरूरत है। श्रद्धा अच्छा खासा कमाती है, तेरा घर अच्छे से चल जाएगा।
क्या मौका है, क्या बोल रही हो, कुछ समझ में आता है रितु? बोलने से पहले दिमाग का इस्तेमाल कर लिया करो।
भैया आप हमें क्यों डांट रहे हैं? हमने कहाँ कुछ गलत कहा? हम तो सिर्फ उसे यही कह रहे थे कि उसे पैसों की चिंता करने की जरूरत नहीं है। आज एक नौकरी गई तो कल दूसरी मिल जाएगी।
बुआ जी, अभय वैसे ही इतना हर्ट था और आपने ना जले पे नमक छिड़क दिया।
पहले तुम तो ना बड़ों के बीच में बोलना बंद कर दो। भैया हमारा तो कहने का यही मतलब था कि जवान खून है, गुस्से में आके कोई ऐसा वैसा कदम ना उठा दे।
हमारा मतलब है कि कैसे कंपनी है ये? पहला दिन था उसका, अरे नया लड़का है, नहीं कर पाया काम तो क्या एक मौका नहीं देंगे? मगर नहीं, फट से पहले दिन निकाल दिया धक्के मार के।
एक मिनट बुआ जी, अभय जी को किसी ने धक्के मारकर नहीं निकाला है, बल्कि ये खुद ये जॉब छोड़कर आए हैं। इनके बॉस बेईमानी से अपने सेल्स बढ़ा रहे थे, जिसके कारण कस्टमर्स को बहुत लॉस हो रहा था। अपने ऑफिस में ये वो पहले इंसान हैं जिन्होंने इसके खिलाफ आवाज उठाई थी।
तो क्या बॉस से ही झगड़ा कर लिया?
बुआ जी, जो आज अभय जी ने किया है ना, अपनी नौकरी की परवाह ना करते हुए सच का साथ दिया है, इसके लिए बहुत हिम्मत चाहिए होती है। हर किसी में नहीं होती है ये हिम्मत, पर इनमें है।
आज मेरे बेटे ने मेरा सर फख्र से ऊंचा कर दिया। जो भी किया है उसने ठीक किया है।
अनुज, अभय को तुम्हारी जरूरत होगी, उससे एक बार बात जरूर कर लेना। हम लोग चलते हैं।
मगर खाना
हम नीचे भिजवा देंगे।
जल्दी भिजवाइएगा।
श्रद्धा बेटा, एक मिनट जरा आइए, आपसे बात करनी है।
जी ताई जी।
इन्हें क्या बातें करनी है हमारी बहू से? एक तो ऐसी ही अभय परेशान है और ये है कि श्रद्धा से बातों में लग गई है।
दो कोड़ी के आदमी, 2 साल से घर पे बैठा था, वो मैंने तुझे नौकरी दी। मेरा एहसान मांगने की बजाय ये कुत्ता हम पे ही भौंक रहा है। 2 सेकेंड नहीं लगेंगे तुझे ऑफिस से बाहर फेंकने में।
तुझे पैसों की चिंता करने की क्या जरूरत है? श्रद्धा अच्छा खासा कमाती है, तेरा घर अच्छे से चल जाएगा।
बेटा, बड़ी खुशी हुई हमें ये देखकर कि अभय के मुश्किल की घड़ी में आप उनके साथ खड़ी रही। किस्मत वालों को ऐसी बहू मिलती है। जीते रहिए।
बेटा, आपको रिश्ते जोड़ना भी आता है और निभाना भी। दुख तो इस बात का है कि आपके जितने आधे गुण भी अगर आपकी बहन कीर्ति में होते ना, तो हमारा घर भी संवर जाता।
ताई जी, मैं
अब आज की ही बात देख लीजिए, सुबह से निकले हैं वरुण और कीर्ति, टाइम देख लीजिए, अब तक नहीं आए हैं। अब अपने घर की तरफ भी कुछ जिम्मेदारियां होती हैं या नहीं? अब आप ही समझाइए कीर्ति को।
आप चिंता मत कीजिए ताई जी, वो कीर्ति में थोड़ा बचपना है, पर मैं उससे बात करती हूँ एक बार।
शायद हमारी ही किस्मत खराब है कि हम आप जैसी बहू होने की उम्मीद कीर्ति से रखते हैं।
अरे किस्मत तो हमारी खराब, जो सब हमारे अभय पे नजर लगाने पे तुली है। अरे आरती, तू यहाँ क्यों खड़ी है? जाके मिर्ची लेके आ। हम तो आज ही अभय की नजर उतार के ही रहेंगे।
ताई जी, आप परेशान मत होइए, सब ठीक हो जाएगा। मैं करूँगी कीर्ति से बात।
ये भूख है, ये धुआं का।
हमारे बच्चे को नजर लग गई है, आओ हम तुम्हारी नजर उतारते हैं। हे माता रानी, हर बुरी बला और बुरी नजर से हमारे बच्चे को बचाओ। हाँ।
मम्मी क्या पागलपन है ये, क्या कर रही हैं आप?
अरे बेटा, तुम चिंता मत करो, हम तुम्हारी तकलीफ समझते हैं। यहाँ तो ना सबको ना तुम्हारी नौकरी पसंद है और ना तुम्हारी सर्वगुण कमाऊ पत्नी। अरे देखो ना, इसीलिए तो नजर लगी है। कितना धुआं निकल रहा है, तुम कितना खांस रहे हो।
मम्मी क्या बोल रही हैं आप? थोड़ी देर चुप रहिए आप बस, मुझे अकेले में रहने दीजिए। आप जाइए यहाँ से प्लीज, जाइए, आप जाइए।
हम अभय की खुशियों की नजर उतार के ही रहेंगे। भले रात कितनी भी काली बीती हो, लेकिन सुबह उजाले वाले ही होगी। हाँ।
नमस्ते सक्षम जी।
भाभी हमारी बात मानिए और उठाइए फोन, कीजिए यशवी जी को फोन, बताइए कि उनकी बेटी कितने ड्रामा कर रही है। अब वही उसे समझाएंगे। शर्म लिहाज तो है नहीं, सुबह से निकले हुए हैं आपसे झगड़ा कर कर। अरे कम से कम वक्त ही देख लेते। तो कीर्ति तो है ही लापरवाह, मगर वरुण, उसे तो आपके बारे में सोचना चाहिए था ना।
रितु, आग में घी डालने के अलावा कुछ और करते भी हो तुम?
भैया हम तो,
ऊपर हुआ ड्रामा कम पड़ गया तुम्हें तो यहां भी शुरू हो गई। अरे बच्चों की नई नई शादी हुई है, साथ साथ घूमेंगे फिरेंगे नहीं तो एक दूसरे को समझेंगे कैसे? हमारे वाला जमाना तो अब रहा नहीं।
मगर भैया आप वक्त देखिए कितनी
बस बच्चे नहीं है वो कि देर से आए और डांट दिया। आ जाएंगे। हम अपने कमरे में जा रहे हैं, श्रद्धा बेटी खाना भेज दे तो हमें बुला लेना।
इन सब चक्करों में खा भी नहीं पाए, भूखे हैं हम कब से, और हमें ही डांट दिया भैया ने। अभी बहुत भूख लगी है।
श्रद्धा बेटा,
पापा,
अरे बस बस बेटा, कैसी हो?
मैं अच्छी हूँ पापा। और अचानक इतनी रात को कैसे? मम्मी कहाँ है?
बेटा मम्मी को तुम्हारी नानी के पास जाना पड़ा, तुम्हें तो पता ही उनकी तबीयत का, और कुछ पेपर्स भी साइन करने थे। आ जाएगी जल्दी।
क्या हुआ पापा, आप टेंशन में लग रहे हैं, सब ठीक है?
नहीं बेटा, बस कीर्ति की चिंता होती है। फिर नीचे नैना जी मिली थी, वो काफी नाराज थी उससे, कह रही थी कि रोज वो बाहर चली जाती है और देर तक लौटते हैं वो लोग। रितु जी भी बता रही थी कि अभी तक वो लोग लौटे नहीं है, एक फोन तक नहीं किया।
पापा, हो सकता है वरुण जी की छुट्टी होगी तो इसीलिए वो लोग बाहर गए होंगे।
बेटा क्या रोज कीर्ति इसी तरह करती है? अब मुझे समझ जाना चाहिए कि उसका ससुराल है, मायका नहीं। उसे ये बचपना छोड़ देना चाहिए अब।
पापा, आप परेशान मत होइए, ये कोई रोज का नहीं है और धीरे धीरे वो भी एडजस्ट कर रही है। अच्छा ठीक है, मैं उससे बात करूंगी।
हाँ बेटा।
अरे सक्षम भाई साहब नमस्ते नमस्ते।
नमस्ते बहन जी।
अरे बेटा पापा घर आए हैं और तुम उन्हें बैठाए भी नहीं हो। हाँ और हाँ भाई साहब, आज आप खा कर ही जाएंगे यहाँ से।
अरे नहीं बहन जी, खाना मैं खा कर आया हूँ।
अरे भाई साहब पर चाय तो पी सकते हैं आप। श्रद्धा बेटा तुम ना पापा के लिए एक अच्छी सी चाय बनाओ। वैसे भी हमने सुना है कि आपको श्रद्धा की हाथ की चाय पसंद है। <laughs> चलो जाओ। भाई साहब आइए ना, बैठते हैं।
आइए।
भाई साहब आप कुछ कहना चाह रहे थे?
भाभी, अब कहने को बचा ही क्या है, पिता को असली तस्वीर बेटी की दिखा ही दी है। अब वही समझाएंगे अपनी बेटी को कि सिर्फ घूमना फिरना ही जिंदगी नहीं होती। लीजिए, आ गए दोनों। वैसे आप लोग भी कमाल हैं, घूमने फिरने में इतने व्यस्त हो गए कि आप लोगों को यह भी याद नहीं रहा कि भाभी को एक फोन करके बता दे कि देर से आने वाले। देखिए हमारी भाभी नाराज हो गई है।
सॉरी मम्मी, वो लेट भी इसलिए हो गई क्योंकि आपके लिए शॉपिंग कर रहे थे।
मम्मी जी, वो हमसे ना गलती होती रहती है। हमने ना बहुत प्यार से आपके लिए ये साड़ी चुनी है। I hope आपको पसंद आए और आप हमें माफ कर दें।
वो मम्मी एक्चुअली there भी इसलिए हो गई क्योंकि कीर्ति को कोई साड़ी पसंद ही नहीं आ रही थी। वो कह रही थी कि मम्मी जी के लिए साड़ी ले रहे हैं तो बेस्ट ही होनी चाहिए। बहुत सारी साड़ी रिजेक्ट करने के बाद फाइनली ये पसंद आई तो हम आपके लिए ले आए। मम्मी चलिए अब बहुत देर हो गई है तो हम भी चेंज कर लेते हैं।
भाभी, ये तो पूरे का पूरा मौसम ही बदल गया।
वैसे भी हम शादी में कुछ कर नहीं पाए, मम्मी पापा की तरफ से आशीर्वाद समझकर ही ले लो।
नहीं पापा, ये।
अरे बेटा, पापा इतने प्यार से तुम्हें दे रहे हैं तो मना करके तुम उनका दिल तोड़ दोगी।
चलो तुमसे कुछ बात करनी है मुझे। आज बहुत खुश होगी तुम अपने पति को फिर से एक बार निकम्मा साबित करके।
क्या कह रहे हैं आप?
एक तो मेरे पास काम नहीं है, लोगों की 500 बातें सुनता हूँ, आगे भी सुनूंगा। बची कसर तुमने पूरी कर दी अपने पापा को बुला के यहाँ पैसा लेने के लिए। इतने दिनों से तुमने मेरा तमाशा बनाया था, आज तुम्हारा बनेगा। निकल जाओ यहाँ से।
किस्मत से टकराती, उलझी लकीरों को सुलझाती श्रद्धा की कहानी देखने के लिए अभी अपने टीवी पर लगाइए shemaroo umang.